दोस्तों, अगर आपको पैसों की जरूरत है और आप लोन लेना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं मोबिक्विक ऐप के बारे में। अगर आप मोबिक्विक के थ्रू लोन के लिए अप्लाई करते हो तो यहां पर आपको दो तरीके के लोन मिलते हैं। पहला जो लोन होता है वो होता है क्रेडिट लिमिट वाला, मतलब इसमें आप साठ हजार रुपए का जीरो इंटरेस्ट रेट पर बिना इंटरेस्ट रेट के आप यहाँ पर क्रेडिट लिमिट ले सकते हैं। इस वाली लिमिट को अगर आप आज के महीने में यूज में लेते हैं तो नेक्स्ट महीने में आपको इस वाली लिमिट को पे करना होता है और इस वाली लिमिट की जो लिमिट होती है वो मैक्सिमम साठ हजार रुपए होती है। इसके अलावा अगर आप मोबिक्विक ऐप के थ्रू इंस्टेंट पर्सनल लोन लेना चाहते हैं तो यहां से आप दो लाख रुपए तक का इंस्टेंट पर्सनल लोन ले सकते हैं। यहां पर आपको जो लिमिट मिलती है या फिर जो लोन मिलता है, इन दोनों तरीकों से जो भी आप लेते हो, चाहे आप क्रेडिट लिमिट लो या फिर आप लोन लो, उस वाले पैसे को आप तुरंत के तुरंत अपने मनचाहे बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर सकते हो। तो अगर आप भी मोबिक्विक ऐप के through buy now pay later वाली क्रेडिट लाइन लिमिट लेना चाहते हैं या फिर आप मोबिक्विक ऐप के थ्रू इंस्टेंट पर्सनल लोन लेना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को आप पूरा देखें। आज की इस वीडियो में मैं आपको मोबिक्विक से दोनों तरीके बताऊंगा कि किस प्रकार से आप मोबिक्विक के through buy now pay later वाली क्रेडिट लिमिट किस प्रकार से ले सकते हैं, जो कि आपको साठ हजार रुपए तक की मिलती है। इसके अलावा आपको सेकंड तरीका भी बताऊंगा कि किस प्रकार से आप मोबिक्विक ऐप के थ्रू इंस्टेंट दो लाख रुपए तक का पर्सनल लोन किस प्रकार से ले सकते हैं। तो मैं आपको यहां पर प्रोसेस बताऊं उससे पहले अगर आपने अभी तक इस वाले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यहां पर आपको नीचे लाइक का बटन मिल रहा है, इस वाले बटन को दबा के आप सबसे पहले वीडियो को एक लाइक कर दो। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे इस वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको यहां पर सब्सक्राइब का बटन मिल रहा है, इस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसके अलावा नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, जिससे कि मैं जब भी कोई यहां पर लोन की न्यू वीडियो डालूं तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे इस वाले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाकर आप हमारे इस वाले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि अगर कोई भी न्यू लोन से रिलेटेड ऑफर आता है, न्यू स्कीम आती है या फिर नया वाला मोबाइल ऐप आता है तो उसका जो अपडेट होता है, उसका जो नोटिफिकेशन होता है वो सबसे पहले आपको इसी वाले टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलता है।
मोबिक्विक ऐप से आपको क्रेडिट लाइन या फिर लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में मोबिक्विक जो मोबाइल ऐप है आपको इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो प्ले स्टोर से भी इस वाले ऐप को आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड होने के बाद अब आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आता है। यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है स्पेंड now पे लेटर, मतलब यहाँ पर जो आपको बताया जा रहा है ये आपको क्रेडिट लाइन के बारे में बताया जा रहा है। मैंने आपको बताया कि जो क्रेडिट लाइन है वो आपको यहाँ पर साठ हज़ार रुपये तक की मिलती है और यहाँ पर इस वाली लाइन को जैसे आपने इस महीने में यूज में ले लिया तो आपको नेक्स्ट महीने में इसका पेमेंट करना होता है। उसके बाद अब आपको यहाँ से लोन लेने के लिए या फिर क्रेडिट लाइन लेने के लिए ऊपर की तरफ आपको ऑप्शन मिलता है स्किप का, आपको स्किप पर क्लिक करना है। स्किप पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर आपकी जो लोकेशन है उसको अलो करने के लिए बोलेगा, यहाँ पर आपको अपनी लोकेशन को अलो करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है कि welcome to MobiKwik, create your account quickly to start exploring the app. तो मतलब सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आपको मोबीक्विक से कुछ भी करना है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको साइन अप करना होगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्विक साइन अप पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो आप इस वाले ऐप के साथ लिंक करना चाहते हैं। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है, मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालकर वापस से आपको सबमिट करना है। उसके बाद अब आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाता है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है जिप ईएमआई और नीचे लोन्स लिखा हुआ है और ऊपर की तरफ लिखा हुआ है कि अप टू टू लाख, मतलब आप यहाँ पर दो लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। अगर आपको लोन के लिए अप्लाई करना है तो जस्ट आपको जिप ईएमआई लोन्स इस पर क्लिक करना है। इसके अलावा अगर आप इसको नीचे स्क्रॉल करोगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है गेट अप टू साठ हज़ार buy now pay later at your favourites brand. मतलब अगर आपको यहाँ पर साठ हज़ार रुपये तक की क्रेडिट लिमिट लेनी है, क्रेडिट लाइन लेनी है, तो यहाँ पर इस वाली लाइन को आप मोबाइल रिचार्ज के लिए, एलपीजी बुकिंग के लिए, इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट करने के लिए, क्रेडिट कार्ड का पेमेंट करने के लिए, इसके अलावा यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे आप रिचार्ज एंड बिल पेमेंट के लिए, स्टोर्स नियर you, मतलब आप यहाँ पर पेनालू जो स्टोर्स होते हैं, रिलायंस स्टोर्स होते हैं, उन पर आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा ट्रेवल मतलब इक्सिको, इजी माई ट्रिप, गोईबीबो, ओयो, आप यहाँ पर भी इस वाली लिमिट को यूज में ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स जो सामान होते हैं उनको परचेज कर सकते हैं, फूड ऑर्डर कर सकते हैं, ग्रोसरी, एजुकेशन, कई सारे ऑप्शंस हैं जहाँ पर आप इस वाली लिमिट को यूज में ले सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर लिमिट के लिए अप्लाई करना है तो नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है जिप का, आपको जिप पर क्लिक करना है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर लिमिट के लिए अप्लाई करके बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर आपको लोन के लिए किस प्रकार से अप्लाई करना है। तो लिमिट के लिए अप्लाई करने के लिए नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है जिप का, जस्ट आपको जिप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप जिप पर क्लिक करोगे यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पर आप साठ हज़ार रुपये तक की क्रेडिट लिमिट ले सकते हैं और यहाँ पर जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर आपको यह लिमिट मिलेगी और पाँच मिनट के अंदर आपकी जो लिमिट है वो आपके अकाउंट में आ जाएगी। उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पर जीरो परसेंट आपसे इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाता है। इसके अलावा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन बताई गई है। उसके बाद अब आपको लिमिट लेने के लिए क्लेम your offer, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद ये आपसे आपकी परमिशन को अलो करने के लिए बोलता है, यहाँ पर आपको अलो पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सभी परमिशंस को यहाँ पर अलो कर देना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, नीचे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है।
उसके बाद अब आपसे यहाँ पर आपका आधार नंबर मांगा जाता है, आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। आपके आधार कार्ड पे ओटीपी जाता है, ओटीपी डालकर आपको सबमिट करना होता है। उसके तुरंत बाद यहाँ पर आपको अपनी एक फ़ोटो डालनी होती है। यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलता है टेक ए सेल्फी, आपको इस पर क्लिक करना होता है और आप जिसका भी यहाँ पर लोन अप्लाई कर रहे हैं, क्रेडिट लाइन अप्लाई कर रहे हैं, उसकी फ़ोटो आपको यहाँ पर एक क्लिक करनी है और उसके बाद सबमिट करनी है। उसके बाद आप यहाँ पर जितने रुपए के लिमिट के लिए भी एलिजिबल होंगे वो आपके सामने आ जाएगा। जैसे आप देख सकते हो हम यहाँ पर पाँच हज़ार की रुपए की लिमिट के लिए एलिजिबल हैं और आप यहाँ पर साठ हज़ार रुपये तक जितने रुपए के लिमिट के लिए भी एलिजिबल होंगे वो वाली लिमिट आपकी यहाँ पर आ जाएगी। और आगे लिखा हुआ होगा कि जो लिमिट आपको मिली है वो जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट पर मिली है। इसके अलावा आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो मैंने आपको बता दिया कि इस वाली लिमिट को आप कहाँ कहाँ पर यूज में ले सकते हो। अगर आप चाहो तो इस वाली लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने का जो तरीका है वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। उससे पहले आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको वन टाइम जो फीस है यहाँ पर इस वाली लिमिट की वो आपको निन्यानवे रुपये आपको पे करनी होगी, लेकिन आपको ये अभी यहाँ पर पे नहीं करनी है। अगर आप इस वाली लिमिट को यूज में लेते हैं तो ही आपको यहाँ पर निन्यानवे रुपये पे करने होंगे, अन्यथा आपको यहाँ पर कोई भी रुपये पे करने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए अगर आपने यहाँ पर पाँच हज़ार में से सौ रुपये की जो लिमिट है वो आपने यूज में ले ली, तो अगली बार जब आपको नेक्स्ट मंथ आपका पेमेंट करना होगा लिमिट का, तो सौ प्लस निन्यानवे इंक्लूड आपको एक सौ निन्यानवे रुपये का पेमेंट आपको करना होगा। तो यहाँ पर आपकी लिमिट आपको मिल चुकी है, जितने के भी आप एलिजिबल होंगे वो वाली लिमिट आपको मिल जाएगी। उसके बाद जस्ट आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपकी लिमिट है वो आपको आपके मोबिक्विक मोबाइल ऐप के अंदर देखने को मिल जाएगी।
उसके बाद इस वाली लिमिट में आपने कितने लिमिट यूज की वो आपको यहाँ पर दिख जाएगी। उसके बाद अगर आप इस वाली लिमिट को यूज में लेंगे तो यहाँ पर ही आपको लिमिट को पे करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहीं से अपनी जो लिमिट है उसका वापस से रीपेमेंट कर सकते हैं। अगर आपको आपकी जो लिमिट है उसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ पर आपको वॉलेट टू बैंक का ऑप्शन मिल जाता है। आपको इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करके जो भी ये लिमिट आपको मिली है उस वाली लिमिट को आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते हो। इसके अलावा अगर बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र होने में दिक्कत आती है तो जो भी मैंने आपको प्लेटफॉर्म्स बताए हैं कि जैसे आप मोबाइल रिचार्ज, इलेक्ट्रिसिटी का bill payment, LPG gas booking, इसके अलावा हेल्थ, एजुकेशन, इसके अलावा ग्रोसरी, इसके अलावा भी कई सारे ऐसे सेक्शन हैं जहां से आप इस वाली क्रेडिट लिमिट को यूज में ले सकते हो। अब मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि यहाँ से क्रेडिट लाइन साठ हज़ार रुपये की किस प्रकार से मिलती है। अब बात करते हैं कि अगर आपको यहाँ पर पर्सनल लोन अप्लाई करना हो दो लाख रुपए का तो वो आप कैसे करेंगे। तो पर्सनल लोन अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है लोन्स का। सिंपली आपको लोन्स पर क्लिक करना है। लोन्स पर क्लिक करते ही अब आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा। आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ होगा कि जब तक आप इस वाले लोन को यूज में नहीं लेंगे, विड्रा नहीं करेंगे, अपने बैंक अकाउंट में नहीं लेंगे, तब तक आपका यहाँ पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा। उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको चेक बॉक्स का आइकन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अलो का ऑप्शन मिलेगा, आपको अलो कर देना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर आपका जो आधार वेरिफिकेशन है वो आपको करना होगा। यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है प्रोसीड टू केवाईसी, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर अपने आधार कार्ड की, पैन कार्ड की आपको अपनी सेल्फी देनी होती है। सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर देनी होती है। आपको अपनी पर्सनल डिटेल, फाइनेंशियल डिटेल, ये सारी चीज़ें आपको देनी होती है कि आपकी जो पर्सनल डिटेल्स है वो क्या है। इसके अलावा आपकी यहाँ पर फाइनेंशियल डिटेल आपको देनी होती है कि मतलब आप क्या करते हैं, आपकी जॉब क्या है, आपकी सैलरी कितनी है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देनी होती है। और सारी चीज़ें देने के बाद लास्ट में जाके जैसे ही आप फाइनल सबमिट कर देते हैं, अगर आप एलिजिबल होते हैं तो यहाँ पर आपको दो लाख रुपए तक का जो लोन है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। और जब भी आपको यहाँ पर लोन मिलता है उस वाले लोन को ट्रांसफ़र करने के लिए तुरंत के तुरंत आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। आप जिस भी बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करना चाहते हो, जिस भी बैंक अकाउंट के अंदर आप अपने लोन के पैसा लेना चाहते हो, उस वाले बैंक अकाउंट का बैंक अकाउंट नंबर आपको डालना होता है और उसी वाले बैंक अकाउंट में तुरंत ही आपका पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आप जिस वाले बैंक अकाउंट में अपना पैसा ट्रांसफ़र करते हो उसी वाले बैंक अकाउंट में आपको यहाँ पर ई नच करने का ऑप्शन मिलता है, मतलब ऑटो डेबिट आपको करना होता है।
जब भी आप यहाँ पर लोन का पैसा ले लेते हैं तो उसकी जो भी किस्त आती है, जो भी ईएमआई आती है, जो भी उसका रिपेमेंट का टाइम आता है, तो अगर आप ई नच कर देते हैं, ऑटो डेबिट उस वाले अकाउंट से कर देते हैं, तो ऑटोमेटिक आपकी जो ईएमआई की डेट आती है उस वाली डेट से ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से जो आपका पैसा होता है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर कट हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने मोबीक्विक से आपको दोनों तरीके बता दिए हैं कि अगर आपको यहाँ पर क्रेडिट लाइन लेनी है साठ हज़ार रुपये तक की तो आप कैसे ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको यहाँ से लोन लेना है तो आप लोन किस प्रकार से ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर आपको मोबीक्विक से साठ हज़ार रुपये की क्रेडिट लाइन लेने में या फिर आपको लोन लेने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें नीचे कमेंट करके लिख सकते हैं, या फिर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर डायरेक्ट आप हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमें वहाँ पर डायरेक्ट मैसेज करता है हम उनका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं।